हेलो एंड वेलकम आप देख रहे हैं sports club official. मैं सूरज रंदई स्वागत करता हूँ आप सभी का आज के इस वीडियो में। आ, दोस्तों आज sports ki baat के एपिसोड में हम काफ़ी सारी खबरें लेकर आए हैं। काफ़ी सारे मैचेस करंटली चल रहे हैं और कुछ आज होने वाले हैं। तो इन सारी मैचेस के बारे में हम बातें करेंगे, सारी खबरों के बारे में हम बारी बारी बात करेंगे। पर उससे पहले यदि पहली बार आप हमारे इस चैनल पर आए हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। और हाँ दोस्तों, यदि आप sports club की और से और ज़्यादा अपडेट जानना चाहते हैं तो हमारी टेलीग्राम चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि sports club के नाम से है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज हम सबसे पहले बताएंगे कि किन के मैचेस करंटली चल रहे हैं। तो एक मैच जो है वो करंटली चल रहा है, वो है यूनाइटेड अरब अमीरात और आयरलैंड के बीच में, वो टी ट्वेंटी मैच है और अब तक दस पॉइंट दो ओवर में बावन रन बना लिए हैं यूएई ने चार विकेट पर। आयरलैंड की बहुत ज़बरदस्त गेंदबाजी वहाँ चल रही है। उसके अलावा आज जो मैच होने वाले हैं करंटली में, वो होने वाले हैं। पहला मैच जो खेला जाएगा वो ओमान और श्रीलंका के बीच पहला टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा। उसके बाद इंडियन प्रीमियर लीग में हम बात करें, चेन्नई सुपर किंग्स और किंग्स इलेवन पंजाब का मैच खेला जाएगा। उसके बाद राजस्थान रॉयल्स और कोलकाता नाइट राइडर का मैच खेला जाएगा। वो मैच मुंबई इंडियंस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि यदि यहाँ राजस्थान रॉयल्स जीत हासिल कर लेती है तो मुंबई के चांसेस बनते हैं। अन्यथा कोलकाता यह मैच जीत जाती है तो कोलकाता ऑलरेडी हो जाएगी। तो उसके बाद हम बात करें तो जिम्बाब्वे वुमेन और आयरलैंड वुमेन का भी आज मैच है, उनका सेकेंड ओडीआई, तो वो भी आज आप देख सकते हैं। और उसके बाद हम बात करें India वुमेन्स और ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स का पहला टी ट्वेंटी मुकाबला है, जिस पर हम सबकी नज़र होने वाली है। आज दोपहर को दो बजकर दस मिनट पे वो मुकाबला शुरू होना है। यदि इस मुकाबले को आप देखना चाहते हैं तो एबीसी ग्रैंड स्टैंड तथा BBC five live sports extra पर आप देख सकते हैं। ये मैं रेडियो की बात कर रहा हूँ। और आप टेलीविज़न पर देखना चाहते हैं इस मैच को तो आप Sony ten one sorry Sony six और सोनी टेन थ्री पर आप इस मैच का आंखों देखा हाल सुन सकते हैं और देख भी सकते हैं। तो चलिए इस मैच के बारे में थोड़ी डिटेल में बात कर लेते हैं। India वुमेन्स और ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स का जो टी ट्वेंटी पहला मैच होने वाला है गोल्ड कोस्ट करारा में। तो भारत की जो टीम है वो काफ़ी अच्छी टीम है। तो भारत की जो टीम है वो प्रबल दावेदार नज़र आ रही है, क्योंकि अभी तो हरमनप्रीत कौर भी वापस आ चुकी है। ऑस्ट्रेलिया की टीम भी काफ़ी तगड़ी है, क्योंकि पिछली बार ऑस्ट्रेलिया ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया था ओडीआईज में। उनकी तरफ़ से ज़बरदस्त ऑलराउंडर एनाबेल सदरलैंड है, ताहिला मैकग्राथ ने लगातार अच्छा परफॉर्मेंस किया है, एशली गार्डनर ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, उनकी ओर से रेचल हेन्स भी अभी वापस आ चुकी है इंजरी से। तो कई ऐसे प्लेयर्स हैं उनकी तरफ़ से जो अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। तो हमारी ओर से यदि बात करें आज किस किस तरह की हमारी प्लेइंग एलेवन हो सकती है हम शॉर्ट में थोड़ी बात कर लेते हैं। तो हमारी ओर से ओपनिंग में हमें नज़र आ सकती है स्मृति मंधाना और शेफाली वर्मा, इसमें कोई डाउट नहीं। नंबर तीन पर हमें नज़र आ सकती है यास्तिका भाटिया या फिर हरलीन देओल भी खेल सकती है या फिर ना हाँ उसके बाद नंबर चार पर हमें नज़र आ सकती है जमैमा रोड्रिग्स। यदि हरलीन देओल को यदि खिलाना है तो इन दोनों में से एक को हटाना होगा यास्तिका भाटिया या फिर जेमिमा रोड्रिग्स। मुझे नहीं लगता कि इन दोनों में से कोई शायद हट पाएगा, क्योंकि दोनों का जो फॉर्म है वो बहुत ही बेहतरीन था। आपको याद होगा जेमी का जो फॉर्म था वो द हंड्रेड टूर्नामेंट में काफ़ी बेहतरीन था और उन्होंने पहले मैच में धाकड़ बैटिंग की थी, तैंतालीस गेंदों में बानवे रन बनाए थे। नॉर्दर्न सुपर जायंट्स की ओर से खेलते हुए बहुत ही ज़बरदस्त बल्लेबाजी पूरे टूर्नामेंट में वो छाई रही थी। और यदि यास्तिका भाटिया की बात करें तो यास्तिका भाटिया ने इस सीरीज़ में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है विद द बैट. तो उसके बाद हम बात करते हैं नंबर पाँच पर तो हमारी हरमनप्रीत कौर आ सकती है। उसके बाद हमारे विकेट कीपर बल्लेबाज ऋचा घोष, जो कि ऑब्वियसली बहुत अच्छे फॉर्म में है। और उसके बाद स्नेहल राणा, जो कि हमारी स्पिनर है, वो आ सकती है, या फिर पूजा वस्त्राकार भी खेल सकती है स्नेहल राणा की जगह पे। वो भी बहुत अच्छी बैटर्स है दोनों। और पूजा पूजा जो कि है वो बॉलिंग ऑलराउंडर है, वो गेंदबाजी के लिए जानी जाती है। तो स्नेहल राणा या पूजा वस्त्राकार इन दोनों में से शायद एक कोई खेल सकता है, या राजेश्वरी गायकवाड़ के भी चांसेस बन सकते हैं, पर मुझे नहीं लगता कि इन दोनों में से कोई खेलेगा, तो शायद आज स्नेहल राणा को मौका मिले। तो उसके बाद नज़र आती है हमें दीप्ति शर्मा।
नंबर आठ पर खेलते हुए। उसके बाद हमें नंबर नंबर नौ पर खेलते हुए नज़र आएँगी अरुंधति रेड्डी। आज उनके चांसेस काफ़ी ज़्यादा लग रहे हैं। और उसके अलावा हम बात कर लेते हैं नंबर दस पर तो पूनम यादव खेल सकती है या फिर मेघना सिंह को भी आज चांस मिल सकता है, वो डेब्यूटांट है। या फिर उसके बाद हम नंबर ग्यारह पर यदि बात करें तो राधा यादव जो कि हमारी बहुत ही अच्छी बॉलर्स है, उसको चांस मिल सकता है। तो ये हुई India वुमेंस के बारे में जानकारी। अभी थोड़ी बहुत हम इंडियन प्रीमियर लीग के बारे में बात कर लेते हैं। तो कल जो मैच हुआ, वो रॉयल चैलेंजर बैंगलोर और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच मैच हुआ। वो जो मैच था, वो काफ़ी बेहतरीन मैच था, जिसमें सनराइजर्स ने चार अंक हासिल करते हुए बेहतरीन जीत हासिल की। चार रनों से उन्होंने वो मैच जीता है। मैं बताना चाहूँगा पहले बल्लेबाजी करते हुए हैदराबाद की टीम ने 141 रन बनाए सात विकेट पर। उनकी ओर से जेसन रॉय ने सर्वाधिक अड़तालीस गेंदों में चवालीस रन बनाए। विलियमसन ने उनतीस गेंदों में इकतीस रन बनाए। उसके अलावा और कोई ज़्यादा चल नहीं पाया। प्रियंक गर्ग ने ग्यारह गेंदों में पंद्रह रन बनाए। अभिषेक शर्मा ने तेरह रन बनाए। ऋद्धिमान साहा ने दस रन बनाए। तो कई ऐसी पारियाँ छोटी छोटी खेली गई। राशिद खान ने भी अंत में आकर एक चौका लगाया जिन्होंने सात रन बनाए। तो कई ऐसी पारियाँ खेली है हैदराबाद की ओर से जो कि उनको सम्मानजनक स्कोर तक पहुँचा सके। शुरुआत तो बहुत अच्छी दी थी, ऐसा लग रहा था कि शायद वन एटी प्लस जाए, पर अंत में बेंगलोर ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की। हर्षल पटेल और यजुवेंद्र चहल ने काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी की बेंगलोर की ओर से। तो बात करें बेंगलोर की ओर से किस तरह से बल्लेबाजी हुई तो बेंगलोर की ओर से भी कोई ज़्यादा चल नहीं पाया। हालाँकि अंत में एवी डिविलियर्स मौजूद थे, पर वो मैच को फिनिश नहीं कर पाए। बेंगलोर की ओर से मैक्सवेल ने काफ़ी ताबड़तोड़ पारी खेली, जिन्होंने 25 गेंदों में 40 रन बनाए, वो रन आउट हो गए। केन विलियमसन का बढ़िया थ्रो था। उसके अलावा देवदत्त पडिक्कल ने बावन गेंदों में इकतालीस रन बनाए। तो ये बेंगलोर की ओर से टॉप स्कोरर थे। तो ये रही आज के कुछ मैचेस की जानकारी। हम बात कर लेते हैं अभी क्राउन ज्वेल पेपर व्यू के बारे में जो अभी आने वाला है डब्ल्यू डब्ल्यू का 21 अक्टूबर को। वो आप सोनी टेन वन पर देख सकते हैं और सोनी टेन थ्री पर भी देख सकते हैं 21 अक्टूबर को रात साढ़े दस बजे से। तो मैं बात करना चाहूँगा कि वह एक और मैच फिक्स हुआ है, वो है प्रियंका बेलेर, साशा साशा बैंक्स और बैकी लिंच के बीच। तो ये ट्रिपल थ्रेड मैच आपको देखने को मिलने वाला है। देखना यह है कि किसके चांसेस यहाँ ज़्यादा बनते हैं, द बॉस साशा बैंक्स का या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू ई की ई एस टी प्रियंका बेलेर या फिर स्मैकडाउन चैम्पियन बैकी लिंच। और हम बात कर लेते हैं जो हमारा मेन इवेंट होने वाला है क्राउन ज्वेल का, Brock Lesnar V S Roman Reigns का। तो वो मैच भी काफ़ी बेहतरीन होने वाला है, जैसे आ, मैंने बताया था कल। तो ब्रॉक लेसनर सऊदी अरब में कभी हारे नहीं है। इस साल का जो क्राउन ज्वेल पेपर व्यू वो सऊदी अरब में होने वाला है। तो देखना है कि कौन इस मैच को जीतता है। हालांकि दोनों सुपरस्टार्स के फिफ्टी फिफ्टी चांसेस लग रहे हैं इस मैच को जीतने के। यदि रोमन रेंस इस मैच को जीत ले जीत लेते हैं तो वो रेसलमेनिया 38 तक यूनिवर्सल चैंपियन बने रहेंगे। और बात करूंगा थोड़ी ड्रू मैकिंटायर के बारे में। आपको पता होगा कि 2020 के जो हेल इन ए सेल में उनको चांस मिला था डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियनशिप के खिलाफ, सॉरी चैंपियनशिप के लिए रैंडी ऑर्टन के खिलाफ, तो वो मैच उन्होंने गवा दिया था। वो भी मैच काफ़ी बेहतरीन हुआ था। उसके बाद 2021 में काफ़ी सारे चांसेस आए थे ड्रू मैकिंटायर के हाथ में, पर वो उन चांसेस को भुना नहीं पाए। बॉबी लैशले के खिलाफ उनको काफ़ी सारे चांसेस मिले थे, पर आखिरी का जो Hell in a Cell pay per view हुआ था 2021 में, तो उस मैच में हुआ ये था कि एनबीपी के इंटरप्ट के वजह से वो मैच ड्रू मैकिंटायर हार गए थे। और उसके बाद शर्त ये थी कि जब तक Bobby Lashley W W E champion बने रहेंगे तब तक ड्रू मैकिंटायर को डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियनशिप के लिए मैच नहीं मिलेगा। तो उसके बाद रॉ के एपिसोड में द बिगी ने अपना money in the bank Bobby Lashley पर कैश इन करके डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियनशिप जीत ली। उसके तुरंत बाद यहाँ पर ड्रू मैकिंटायर ने उनको डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियनशिप के लिए चैलेंज किया। तो देखना है कि कौन इस मैच को जीतता है। दोबारा एक बार फिर आ, मौका आया है ड्रू मैकिंटायर के हाथ में, तो किस तरह से इस मौके को भुनाते हैं देखना होगा। दोस्तों फ़िलहाल तो यही तक, हम आपको अगले वीडियो में मिलते हैं। ज़रूर बताइए वीडियो कैसा लगा, कमेंट्स बॉक्स में अपने सजेशन देते रहिए। हम आप सभी के लिए इससे भी बेहतरीन कंटेंट लाने की कोशिश करेंगे। शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।
Pause recording button.